मॉर्निंग फ्रेंड्स, जो ऑब्जेक्टिव सीरीज चल रहा था, चलिए उससे लेकर आगे बढ़ते हैं और एक्सप्लेन करके चलेंगे। अब प्लेलिस्ट में जाके पिछला वीडियो भी देख सकते हैं, जिससे आपको एक्सप्लेन किया हुआ है सब कुछ, क्वेश्चन आंसर बढ़िया से समझेंगे। तो चलिए <clears throat> आगे बढ़ते हैं। तो चलिए हम लोग का क्वेश्चन सिक्सटी तक हो गया था, सिक्सटी वन से आगे बढ़ेंगे। तो यहाँ पर आपका क्वेश्चन है कि wheel base of UIC bogie. तो हम लोग का जो पहले यूआईसी बगी यूज होता था, हम लोग का पहले जो यूआईसी बगी यूज होता था, तो इसमें हम लोग देख लेते हैं कि यूआईसी बगी जो था, यूआईसी बगी में क्या होता है, आपका लेमिनेटेड आपका स्प्रिंग यूज होता था। तो यूआईसी बगी में हम लोग का व्हील बेस हो रहा है, तो व्हील बेस हो जाएगा यहीं पर आपका 2000 एम एम व्हील बेस हो जाएगा। वैसे कि आप लोग का जैसे आईसीएफ कोच में चलिए, आईसीएफ बोगी जहाँ रहता है, हम लोग आईसीएफ कोच में, आईसीएफ बोगी में आप लोग का जो <clears throat> व्हील बेस हो जाएगा इसका आपका two eight nine six M M हो जाएगा, अट्ठाईस सौ छियानवे एम एम हो जाएगा। उसी सब एल एच बी में, एल एच बी में आपका व्हील बेस हो जाएगा two five six zero M M, पच्चीस सौ साठ एम एम हो जाएगा। इसको भी याद रखिए। और आप लोग का केसनप बगी, केसनप बगी में चलते हैं तो केस केसनप बगी देखिए, ये तो आपका हो गया यूएससी बगी में दो हज़ार एम एम। केसनप बगी में क्या है आपका दो हज़ार plus minus five M M, इसको भी याद रखिए। ये हो गया व्हील बेस। ये भी क्वेश्चन में <coughs> रिपीटेड क्वेश्चन है, इसको बढ़िया से याद रखिए, एग्जाम में बराबर आ रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Lateral and longitudinal guidance to wheel of ICF bogie is taken from. हम लोग का लेटरल और लॉन्गिट्यूडनल जो गाइडेंस है उसको आईसीएफ कोच में <clears throat> किसके माध्यम से ये <clears throat> होता है, तो इसमें हम लोग का हो जाएगा डैशबोर्ड हो जाएगा। देखिए जो डैशबोर्ड होता है वो आपका लेटरल और लॉन्गिट्यूडनल जो गाइडेंस को वही लेके जाता है। तो आईसीएफ कोच में हम लोग का होगा डैशबोर्ड। उसी हिसाब से लेटरल लॉन्गिट्यूडनल जो गाइडेंस है जो कि हम लोग का एलएचबी कोच में, एलएचबी कोच में हो जाएगा आपका, एलएचबी कोच में कंट्रोल आर्म हो जाएगा, कंट्रोल आर्म, ये याद रखिए, ये भी क्वेश्चन में आ रहा है आपका एलएचबी कोच में हो जाएगा कंट्रोल आर्म, जो कि लेटरल और लॉन्गिट्यूडनल गाइडेंस को वही <clears throat> उसी से ही लिया जाता है, उसी से ही लेटरल लॉन्गिट्यूडनल गाइडेंस जाता है। तो आपका एलएचबी कोच में हो जाएगा कंट्रोल आर्म, जैसे कि आईसीएफ कोच में डैशबोर्ड है, एलएचबी कोच में कंट्रोल आर्म है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
तो यहाँ बोला कि ई डायमेंशन बॉक्स एंड वागन, यहाँ पर देखिए ई डायमेंशन जो है, पहले तो समझेंगे ई डायमेंशन क्या है। तो यहाँ पर चलिए आंसर आपका हो जाएगा पाँच सौ पचपन एम एम। तो चलेंगे थोड़ा ई डायमेंशन देखेंगे। ई डायमेंशन हम लोग किसको बोलते हैं, अगर ये <clears throat> बेसिक क्लियर होंगे तब जाके हम लोग को समझने में आसानी होगा, आप जान पाएंगे। तो ई डायमेंशन देख लीजिए, जैसे कि ई डायमेंशन होता है distance between adjuster tube end and mark on the spindle. ये बोल रहा कि हम लोग का जो डिस्टेंस एडजस्टर ट्यूब जो होता है, ऐसे भी जो एस ए बी का एडजस्टर ट्यूब होता है उसका एंड और जो स्पिंडल में एक दागी दिया हुआ रहता है, मार्क दिया हुआ रहता है, उसी का बीच का डिस्टेंस को बोलते हैं। कि पकड़ लीजिए आपका हो गया आप लोग का, ये ऐसे भी है और आपका ये स्पिंडल निकला है, ये स्पिंडल निकला है, तो आपका ये एडजस्टर ट्यूब का ये एंड हो गया और इस स्पिंडल में एक मार्क दिया रहेगा, इसी का बीच का जो डिस्टेंस है इसको बोलेंगे हम लोग ई डायमेंशन, इसको बोलेंगे ई डायमेंशन बोल के बोलेंगे। तो आपका एडजस्टर ट्यूब का एंड और जो स्पिंडल रहता है उसका अंदर जो स्पिंडल रहेगा उसी का एक तो कट ऑफ मार्क रहता है, एक तो मार्क रहता है, उसका बीच का दूरी को हम लोग बोलेंगे ई डायमेंशन। तो ई डायमेंशन हम लोग का गुड्स में देखते हैं, गुड्स में देखते हैं तो गुड्स में पहले देखेंगे, गुड्स में हो जाएगा आपका पाँच सौ पचपन से पाँच सौ पचहत्तर एम एम, आपका पाँच सौ पचहत्तर से पाँच सौ पाँच सौ पचपन से पाँच सौ पचहत्तर एम एम हो जाएगा गुड्स स्टॉक में। उसी हिसाब से कोचिंग स्टॉक में हम लोग देखेंगे, कोचिंग स्टॉक में हो जाएगा, कोचिंग स्टॉक में तीन सौ पचहत्तर plus minus twenty five M M, ये हो जाएगा three seventy five plus minus twenty five M M, ये हो जाएगा हम लोग का कोचिंग स्टॉक में, जो कि कन्वेंशनल कोचिंग में यूज होता था, जिसमें कि दो एस सी बी लगा हुआ रहता है, लेकिन बी एम बी सी में इस सब चीज़ को एलिमेंट, एलिमिनेट कर दिया गया, इसमें उठाया दिया गया है। अभी हम लोग का आई सी एफ कोच में आपका <clears throat> ई डायमेंशन देखने को नहीं मिलेगा, जेहेतु इसमें S A B, S A B को हटा दिया गया है। तो कन्वेंशनल कोच में वो पहले था। तो गुड स्टॉक में हम लोग का हो जाएगा आपका पाँच सौ पचहत्तर से पाँच, पाँच सौ पचपन से पाँच सौ पचहत्तर एम एम के बीच में आपका ई डायमेंशन हो जाएगा। उसी हिसाब कन्वेंशनल का अगर किसी कारण ये क्वेश्चन में आ जाता तो आप लोग उसमें आंसर कीजिए three seventy five plus minus twenty five M M, जो कि कन्वेंशनल कोच, कोच, कोच में चलता था, जिसमें एस ए बी था, जो कि अभी हम लोग का एस ए बी मॉडल को विड्रॉ कर दिया गया है सर्विस से, अभी नहीं चल रहा। अभी <clears throat> B M B C coach में एस ए बी का रिक्वायरमेंट नहीं है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
देखिए यहाँ बोल रखे मेडिकल वैन का स्पीड पूछ रहा है, तो मेडिकल वैन का हम लोग का स्पीड ऑफ मेडिकल वैन, जिसको कि हम लोग इसका जो ट्रांसपोर्टेशन कोड होता है मेडिकल वैन, आपका मेडिकल वैन का ट्रांसपोर्टेशन ट्रांसपोर्टेशन कोड हो जाएगा आर एच हो जाएगा। और इसका जो हम लोग का स्पीड है हंड्रेड के एम पी एच है, हंड्रेड के एम पी एच, इसको याद रखिए, ये भी क्वेश्चन में आता है। Permissible speed of four wheeler tank wagon, जब हम लोग का फोर व्हीलर टैंक वागन आ जाएगा तो यहीं पर हम लोग का जो परमिसिबल परमिसिबल जो स्पीड है वो सिक्सटी के एम पी एच होगा। जेहेतु ये फोर व्हीलर टैंक वागन है इसलिए इसका स्पीड हो जाएगा आपका सिक्सटी के एम पी एच। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Piston stroke of B B Z A, बोल रहा है बी बी जेड ए जो कि हम लोग का आईसेफ आपका बोगी लगता है, तो इसमें उसी अनुसार आप लोग का इसका पिस्टन स्ट्रोक हो जाएगा थर्टी टू एम एम हो जाएगा, जिसमें बी बी जेड ए आपका ब्रेक वैन है, जिसमें कि हम लोग का आईसीएफ ट्रॉली या आईसीएफ बोगी यूज होता है। उसी हिसाब से चलिए हम लोग देखते हैं <clears throat> आपका <clears throat> ये हो गया बी बी जेड ए, इस, इस हिसाब से देखते हैं B B Z C, B B Z C में देखते हैं, बी बी जेड सी में आपका पिस्टन स्ट्रोक हो जाएगा seventy plus minus ten M M, इसको भी नोट डाउन कीजिए। जो B B Z C four wheeler brake van है, फोर व्हीलर ब्रेक वैन, चार चक्का वाला ब्रेक वैन है, जिसमें कि आपका पिस्टन स्ट्रोक हो जाएगा seventy plus minus ten M M. तो उसी सब बी बी सी एम देखिए, B B, B B C M ये हो जाएगा, ये भी आपका ब्रेक वैन है जिसमें कि आपका कैसनॉफ बगी यूज होता है, इसमें आपका पिस्टन स्ट्रोक हो जाएगा eighty five plus minus ten M M, इसको भी नोट डाउन कीजिए, ये भी <clears throat> आपका एग्जाम में आ रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। बोला length of L H B coach, जब simple length of L H B coach पूछ रहे हैं तो यहीं पर आपको हेडस्टॉक टू हेडस्टॉक लेना है, हेडस्टॉक टू हेडस्टॉक लेना, पकड़ लीजिए ये है कोच है, ये डिस्टेंस हम लोग लेंगे तो ये हो जाएगा हम लोग का twenty three five four zero M M, तेईस हज़ार पाँच सौ चालीस एम एम हो जाएगा आपका एल एच बी कोच का लेंथ हो जाएगा। तो headstock to headstock length है या simple L H B coach का लेंथ है। अगर यहीं पर आप लोग को पूछ रहे हैं आपका coupler to coupler, coupler to coupler अगर हो जाएगा, लेंथ ओवर कपलर हो जाएगा, तो यहीं पर आप लोग ले लीजिए छब्बीस हज़ार M M, twenty four thousand M M हो जाएगा इसका आपका एल एच बी कोच का लेंथ, जो कि लेंथ ओवर कपलर हो जाएगा। अगर लेंथ ओवर बॉडी दिया हुआ है इसका मतलब आपका हेडस्टॉक टू हेडस्टॉक है तेईस हज़ार पाँच सौ चालीस एम एम। ये दोनों को याद रखिए, ये भी क्वेश्चन में आ रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो ये जगह maximum diameter of axle mounted disc brake in L H B coach, ये एल एच बी कोच में हम लोग का जो डिस्क ब्रेक लगा हुआ है, हम लोग का एक्सेल में जो डिस्क लगा हुआ है, इसका हम लोग का ये डायमीटर पूछ रहा है, इसका डायमीटर हो जाएगा आपका छः सौ चालीस एम एम, छः सौ चालीस एम एम। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, thickness of brake pad disc brake system. हम लोग का डिस्क ब्रेक सिस्टम है, ये जो डिस्क ब्रेक सिस्टम हो गया, जो डिस्क ब्रेक है उसमें आपका जो डिस्क लगा हुआ है एक्सेल में, इसमें बोल रहा है इसमें जो पैड यूज हो रहा है, आपका पैड यूज हो रहा है ब्रेकिंग के लिए, अगर पैड यूज होता है दोनों बाजू में, तो ये पैड जो बोल रहा है उसका थिकनेस पूछ रहा है, तो थिक-, थिकनेस हो जाएगा नया में, न्यू में हो जाएगा आपका थर्टी फाइव एम एम हो जाएगा, और कंडमिंग हो जाए सेवन एम एम में कंडमिंग हो जाए। दोनों इंपॉर्टेंट है, दोनों की याद रखिए। तो आपका ब्रेक पैड का जो आपका नया ब्रेक पैड का जो थिकनेस है, मोटाई है थर्टी फाइव एम एम है, और इसका कंडमिंग है सेवन एम एम। चलिए फिर आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो आपका brake cylinder L H B coach का बोल रहा है कि आपका कितना संख्या में, कि, कितना नंबर में आपका कितना संख्या में एक तो एल एच बी कोच में ब्रेक सिलेंडर यूज होता है। तो पर डिस्क एक एक तो हो जाएगा। अब पकड़ लीजिए यहीं पर आप लोग का एल एच बी कोच हो गया। एल एच बी कोच में आपका आठ के संख्या में रहेगा, एक कोच में रहेगा आठ, पर बगी रहेगा चार रहेगा। ये हो जाएगा आपका ब्रेक सिलेंडर कितना संख्या में बी सी है ब्रेक सिलेंडर। तो आप लोग का ये देखिए एक दो तीन चार एक्सेल हो गया, एक बोगी का दो एक्सेल, ये हो गया डिस्क, ये हो गया डिस्क, ये डिस्क, ये डिस्क, ये हो गया डिस्क, ये डिस्क हो गया। तो इस सबको कंट्रोल करने के लिए आपका हर ये में ब्रेक सिलेंडर एक एक रहेगा। उसी हिसाब से आप लोग का ब्रेक सिलेंडर का संख्या आपका हो जाएगा आठ हो जाएगा, आपका हो जाए आठ तो आपका ब्रेक सिलेंडर इसमें यूज होगा पर कोच में, पर बगी बोलने से आपका हो जाएगा चार हो जाएगा। तो इसी हिसाब से हम लोग ये एस एफ में थोड़ा देख लेते हैं, एस एफ में देख लेते हैं। एस एफ में आपका दोनों ट्रॉली में, ये एक तो ट्रॉली होगा, ये एक तो ट्रॉली होगा, जो बी एम बी सिस्टम है एस एफ कोच में आप लोग का आई सी एफ कोच में हो जाएगा, इसमें दो ठो और इसमें दो ठो, टोटल कोच में हम लोग का हो जाएगा चार, चार का संख्या में आपका ब्रेक सिलेंडर रहेगा। उसी हिसाब से हम लोग चलते हैं आपका, आ, चलते हैं हम लोग का, फिर चल जाते हैं आपका वागन में चल जाते हैं। वागन में अगर कन्वेंशनल वागन में चलेंगे, कन्वेंशनल जो कि पुराना कन्वेंशनल वागन है जिसमें कि एक की मात्रा में रहता है ब्रेक सिलेंडर, अगर वही अगर वागन तो बी एम बी एस में कन्वर्ट है बॉगी माउंटेड ब्रेक सिस्टम, तो उसमें हम लोग का दो ब्रेक सिलेंडर इसमें लगेगा, दो ब्रेक सिलेंडर दो के संख्या में लगेगा, पर बगी एक एक ठो लगेगा। उसी हिसाब से चलिए अगर आपका कन्वेंशनल कोच है, कोच है कन्वेंशनल कोच, तो उसमें दो के मात्रा में ब्रेक सिलेंडर लगता था, जो कि अभी वो सिस्टम हट गया है। अभी B M B C system है, B M B C system में आपका आई सी एफ कोच में चार है। तो चलिए यहीं पर जो आपका सेवेंटी नंबर का क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, number of brake cylinder L H B coach पूछ रहा है तो आठ के मात्रा में होगा। आप लोग दूसरा भी सब आई सी एफ का भी याद रखिए, बी एम बी एस का भी याद रखिए आप लोग, फिर कन्वेंशनल कोच का, कन्वेंशनल वागन का, ये सब याद रखिए, तो इम्पोर्टेंट है, ये सब क्वेश्चन आता ही आता है। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ चलते हैं।
लोग का <clears throat> डंप भाल बोल रहे हैं, एक एल एच बी कोच में डंप भाल की संख्या कितना होता है, ये तो आप लोग को सबको पता है, ये क्वेश्चन है। ये हो जाएगा चार की मात्रा में रहता है, मतलब आपका पर एक्सेल एक एक हो जाएगा। उसी हिसाब से पर बगी दो और दूसरा बगी में दो, टोटल कोच में आपका चार का संख्या में आपका डंप भाल हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। तो <clears throat> type of coupler use in L H B coach. L H B coach में जो कपलर यूज होता है उसको हम बोलते हैं S type, S type coupler बोलते हैं, S type tight lock coupler बोलते हैं, एस टाइप का कपलर लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, cylinder piston stroke of L H B coach. ये एल एच बी कोच का जो पिस्टन स्ट्रोक है ये आपका, आपका हो जाता है आठ eight to ten M M होता है। यहीं पर आंसर टेन एम एम है तो हम टेन एम एम ही लेंगे, तो आप लोग का पिस्टन स्ट्रोक हो जाएगा आपका एल एच बी कोच का आपका टेन एम एम हो जाएगा। उसी हिसाब एस एस एफ कोच में चलते हैं, एस एफ कोच में देखते हैं, एस एफ कोच में आपका हो जाएगा आपका piston stroke thirty two M M. इसको भी याद रखिए, दोनों इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। Cylinder diameter of disc brake system. Disc brake system में हम लोग देख, देखते हैं कि आपका जो ब्रेक डिस्क है, डायमीटर पूछ रहा है ब्रेक डिस्क का, हम लोग का cylinder of disc brake system जो सिलेंडर यूज होता है, हम लोग तो पहले देख लिए थे कि एक एल एच बी कोच में, एल एच बी कोच में आप लोग का आठ के संख्या में ब्रेक सिलेंडर यूज होता है। तो ये ब्रेक सिलेंडर जो है डिस्क ब्रेक सिस्टम बोले से एल एच बी में ही डिस्क ब्रेक सिस्टम यूज होता है। तो इस डिस्क ब्रेक सिस्टम जो यूज होता है, ये जो सिलेंडर है, सिलेंडर का डायमीटर पूछ रहा है, तो आप लोग का सिलेंडर का डायमीटर हो जाएगा यहीं पर टेन इंच हो जाएगा, जिसको कि हम लोग अगर आपका कन्वर्ट करेंगे, आपका मिलीमीटर में कन्वर्ट करेंगे तो two fifty five M M हो जाएगा, टू फिफ्टी फाइव मिलीमीटर होता है। तो दोनों आता है, दोनों को याद रखिए। तो सिलेंडर का डायमीटर डिस्क ब्रेक सिस्टम में दस इंच हो जाएगा या टू फिफ्टी फाइव एम एम, जो भी आप लोग लिख सकते हैं, दोनों को याद रखिए। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। बोला capacity of auxiliary reservoir L H B coach. L H B coach में जो आप लोग का ऑक्सिलरी रिजर्वर है उस, उसके बारे में पूछ रहा है, तो इसका कैपेसिटी हो जाएगा one twenty five M M, जो कि आपका ब्रेकिंग के लिए यूज होता है, ब्रेकिंग के लिए यूज होता है एल एच बी कोच में। जो आपका ऑक्सिलरी में जो ऑक्सिलरी रिजर्वर रहता है वन ट्वेंटी फाइव लीटर का, वो ब्रेकिंग के लिए यूज होता है। तो <clears throat> आपका फिर चले जाते हैं एस एफ कोच में चलते हैं। एस एफ कोच में हो जाएगा दो सौ लीटर, दो सौ लीटर हो जाएगा। उसी वक्त गुड्स वैगन, गुड्स जो वैगन में हो जाएगा हंड्रेड लीटर, ये याद रखिए, आपका आईसीएफ कोच में 200 लीटर, जो गुड्स वागन में आप लोग का हो जाएगा 100 लीटर, और आप लोग का ऑक्सिलरी रिजर्वर में आपका हो जाएगा 125 लीटर। ये है आपका एलएचबी कोच का आपका ऑक्सिलरी रिजर्वर कैपेसिटी, इसका कितना वॉल्यूम है 125 लीटर। ठीक है, चलते हैं next question. Choke choke dia of P A V of L H B coach, ये हम लोग देख लेते हैं। आप लोग का जो चोक डाया होता है P E A V passenger emergency alarm valve, जिसको बोलते हैं पी ए वी, इसका भी फुल नेम आता है, फुल फॉर्म आता है। तो इसका हम लोग का चोक डाया हो जाएगा आपका, चोक डाया हो जाएगा 19 एम एम। उसी से ये हो जाएगा आपका एल एच बी कोच का पी ई ए भी, इसका चोक डाया हो जाएगा आपका 19 एम एम। उसी हिसाब अगर आई सी एफ कोच दिया हुआ है तो ये पैसेंजर इमरजेंसी अलार्म वाल्व का आपका चोक डाया हो जाएगा आपका 8 एम एम हो जाएगा। ये आई सी एफ कोच में कितना होगा 8 एम एम। दोनों को ही याद रखिए, दोनों ही इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ चलते हैं। आपका हो जाए seventy seven, P O H of L H B coach is done in the interval of days. ये बोल रहा कि आपका जो एल एच बी कोच का P O H, L H B coach का पी ओ एच है वो कितना इंटरवल में होता है, तो ये इसको याद रखिए, ये हो जाएगा 36 मंथ। ये हो जाएगा एल एच बी कोच का P O H, L H B coach का आपका पी ओ एच ये होता है 36 मंथ में। इसी से I C F coach, I C F coach में आपका पी ओ एच करेंगे, आपका पी ओ एच लेंगे 18 मंथ, 18 महीना में होता है। याद रखिए इसको, दोनों ही आता है। आई सी एफ कोच का आपका पी ओ एच हो जाएगा 18 month, L H B coach का पी ओ एच हो जाएगा 36 मंथ। उसी सब आई एच ले लीजिए, आई एच आपका एल एच बी कोच का आई एच कितने में करवाएंगे हम लोग का, इसको भी याद रखिए, ये हो जाएगा आपका 18 मंथ हो जाएगा। इस आई एच हम लोग आई सी एफ कोच का देखते हैं, आई सी एफ कोच का हो जाएगा 9 मंथ। तो एक वीडियो में हम उस गलती से आपका I H I C F coach का जो इंटरमीडिएट ओवरहॉलिंग 1 मंथ कर दिए थे, लिख दिए थे गलती से, सॉरी दोस्तों। यहाँ पर हम करेक्शन करके बता दे रहे हैं कि आई सी एफ कोच का जो आई एच होता है 9 महीना में होता है, 9 मंथ में होता है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ चलते हैं। Total number of shock absorber in freight bogie, एक फियाट बोगी में आपका कितने की संख्या में आपका शॉक ऑब्जर्वर यूज होता है, पहले देख लेते हैं। हम लोग का जो आईसीएफ कोच, आईसीएफ कोच में हम लोग शॉक ऑब्जर्वर बोलते हैं, उसी सब एलएचबी कोच में इसका नाम चेंज हो जाता है, ये होता है डैम्पर।
इसको बोलते हैं डैम्पर। दोनों का काम ही एक ही है, वर्टिकल शॉक को ऑब्जर्व करता है, वर्टिकल शॉक को एब्जॉर्ब करता है, इसीलिए इसका नाम है आपका शॉक ऑब्जर्वर या डैम्पर, डैम्पिंग का काम करता है। तो हम लोग का जब आ जाएंगे आपका फियाट बोगी, जो कि हम लोग का एल एच बी कोच में लगता है, तो उसमें आपका एक बोगी में, एक बोगी में आपका हो जाएगा नौ हो जाएगा, और आपका एक कोच में पूछ रहा है तो अठारह हो जाएगा, एक कोच में पूछने से अठारह हो जाएगा, इसको याद रखिए। और ये <clears throat> आप लोग का how many types of shock absorber या डैम्पर यूज हो रहा है बोलने से, ये चार प्रकार का होता है, ये चार प्रकार का होता है। चलिए थोड़ा शॉर्टकट में जान लेते हैं जल्दी से क्या क्या होता है। तो हम लोग का जो डैम्पर है आपका प्राइमरी डैम्पर, इसके बाद सेकेंडरी डैम्पर, इसके बाद आ जाएगा यह डैम्पर, तो ये हो जाए लेटरल डैम्पर, लेटरल डैम्पर। तो प्राइमरी डैम्पर हम लोग का <clears throat> एक बोगी का लेते हैं, एक बोगी में देखिए आपका एक साइड में एक ठो और दूसरा साइड में एक ठो हो जाएगा आपका प्राइमरी डैम्पर। उसी सब सेकेंडरी डैम्पर कितना हो जाएगा, एक साइड में दो ठो और दूसरा साइड में दो ठो। उसी सब ईयर डैम्पर एक एक करके एक बाजू में होगा, एक एक दो हो जाएगा। और लेटरल डैम्पर आपका <clears throat> बोगी में नीचे में आपका एक ठो रहेगा। उसी हिसाब से आप लोग का हो जाएगा आपका टोटल, टोटल हो जाएगा एक बोगी में टोटल हो जाएगा नौ डैम्पर। उसी हिसाब से दूसरा बोगी में नौ हो जाएगा, तो टोटल कोच में एटीन डैम्पर या एटीन शॉक ऑब्जर्वर यूज होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा, देखिए दोस्तों इसका हम लोग आंसर ले जाएंगे, एक बोगी में हम लोग लेंगे तो हम लोग का नौ हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Number of articulated arm in Fiat bogie, Fiat bogie में हम लोग का आर्टिकुलेटेड आपको कंट्रोल आर्म पूछ रहा है, तो ये हो जाएगा आपका चार हो जाएगा, इसको भी याद रखिए, ये भी बराबर आता है। उसके बाद हम लोग चलते हैं primary suspension use Fiat bogie. हम लोग का जो प्राइमरी सस्पेंशन यूज होता है फियाट बगी में, ये हो जाएगा आपका double nested coil spring, double nested coil spring. उसी हिसाब से सेकेंडरी में क्या सस्पेंशन यूज होता है, एयर स्प्रिंग यूज होता है, एयर स्प्रिंग। अभी बहुत सारा मॉडल में एयर स्प्रिंग आ गया, हालांकि फ्लेक्सी कॉयल स्प्रिंग भी यूज हो रहा है, flexi coil spring, spring model भी गाड़ी अभी भी है, लेकिन अभी धीरे धीरे सबको एयर स्प्रिंग में मैक्सिमम कोच को कन्वर्ट कर दिया जा रहा है। सेकेंडरी जो है सस्पेंशन आपका एयर स्प्रिंग में कन्वर्ट हो जा रहा है, हालांकि फ्लेक्सिबल फ्लेक्सी कॉइल स्प्रिंग भी यूज हो रहा है, फ्लेक्सी कॉइल स्प्रिंग भी आपका यूज हो रहा है। तो यहीं पर प्राइमरी सस्पेंशन हम लोग आंसर हो जाएगा double nest coil spring, double nest coil spring हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को यहीं पर रखते हैं। चलिए कुछ अगर आपको डाउट है, कुछ सवाल है तो कमेंट्स कीजिए। देखिए एक्सप्लेन करके बताया जा रहा है, इससे आप लोग का क्या फ़ायदा होगा कि आप लोग पूरा उसका बेसिक क्लियर होंगे। जहाँ पर आपको डाउट लग रहा है तो कमेंट्स कीजिए। हम हमेशा बोलते हैं बेसिक फंडामेंटल आप क्लियर हैं तो आपको आ, क्या आपका ये कोई भी ऑप्शन का ज़रूरी नहीं। तो उसी हिसाब से रेडी होना है कि हम लोग बिना ऑप्शन में भी जैसे एग्जाम में बढ़िया कर सके, उसी हिसाब से हम लोग को रेडी होने पड़ेगा। चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं दूसरा वीडियो। इसका आप लोग का दोस्तों लोग के साथ शेयर कीजिए, उन लोग को समझाइए, आप भी समझिए, आप भी जानिए, दूसरों को भी बताइए, आपका बीच में डिस्कशन करिए, तब जाके आपका इम्प्रूवमेंट होगा और आप कोई भी हम लोग का DEPARTMENTAL EXAM में फाइट करके आप रिजल्ट निकाल सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं दूसरा वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।